करो बोला। Hello students, good evening everyone, welcome है आप सभी का The Civil India के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। और आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है, 20 दिसंबर का क्वेश्चन पेपर। इससे पहले हम लोग 17 जनवरी तक सारे पेपर हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, यानी कि 1 जनवरी से जो पेपर हुए थे आपके वो हम लोगों ने डिस्कस कर लिए, और आज हम लोग डिस्कस करेंगे 20 दिसंबर का 2021 का, ठीक है। और इसके बाद हम लोग इसकी मैराथन की जो बात की थी तो वो जल्दी आपको इसकी मैराथन मिलेगी, ठीक है, एक जिसमें आपको पूरा निचोड़ मिलेगा। और मैथ के लिए हमने लोगों ने मतलब मैथ के लिए वो पूरा मैटर हमने आपके लिए बना दिया है, तो उसकी भी हम मैराथन और पीडीएफ आपको दे देंगे, तो आप उसको अगर पढ़ के जाएंगे तो आपका पूरा वहाँ से मिल जाएगा, ठीक है। चलो स्टार्ट करें। तो ये रहा आज का पहला क्वेश्चन। एक बार सभी विद्यार्थी सेशन को शेयर करिएगा, ठीक है, जितने लोग जुड़े हैं इस The Civil India के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से, एक बार सभी जितने लोग विद्यार्थी जुड़ चुके हैं, स्वाति, शिवानी, अश्विनी पांडे, लक्ष्मी, प्रियंका, मधु, मोना, समाधिया, जितने विद्यार्थी जुड़े हैं एक बार शेयर करो सेशन को भाई। आपकी क्लास, ठीक है, पहले 3 बजे होती थी, लेकिन अब ए, थोड़ी कुछ टाइम की कुछ प्रॉब्लम है, इसकी वजह से क्लास जो है वो आपकी 5 से 6 हो रही है, ठीक है। चलो करें स्टार्ट, आ जाओ। ये रहा बेटा आज का पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। हाँ बहुत बढ़िया, अश्विनी पांडे जी। फर्स्ट क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विकास का सिद्धांत नहीं है। देखिएगा, एक क्वेश्चन हर बार आपके एग्जाम में आ रहा है कि विकास का सिद्धांत नहीं है। क्या विकास का सिद्धांत नहीं है, क्या सिद्धांत होते हैं, क्या नहीं होते हैं। तो देखिएगा कौन से सिद्धांत होते हैं, कौन से नहीं होते हैं। देखिएगा, विकास जो होता है वो एक मल्टी डायमेंशनल होता है, बहुआयामी होता है, राइट। कैसे चलता है विकास? बहुआयामी होता है, ठीक है। विकास एक धारणीय है और एक आयामी। क्या विकास एक धारणीय होता है, यूनिडायमेंशनल होता है क्या? बोलो, विकास एक धारणीय होता है? नहीं, तो आप कहोगे नो सर, विकास यूनिडायमेंशनल नहीं होता है, यानी विकास क्या होता है? विकास बहुआयामी होता है। चलो सेकंड क्या रहा है कि विकास ऊपर से नीचे, यानी ऊपर से नीचे का मतलब है कि डियर स्टूडेंट सिर से पैर, सिर से सिर से पैर, राइट, और केंद्र से बाहर। केंद्र से बाहर कौन सा होता है हमारा, यानी प्रॉक्सिमोडिस्टल। केंद्र से बाहर, केंद्र से बाहर, दोनों के नाम मुझे लिख कर बताइए कमेंट्स में, जितने विद्यार्थी सर ये होता है, कमेंट्स आना चाहिए आप लोगों का, प्रॉक्सिमोडिस्टल, और ये होता है सेफेलोकॉडल। क्या होता है? सेफेलोकॉडल। तो ये सही है। ये कह रहा है विकास अनुवांशिक और ठीक है किसकी वजह से, यानी इन्वायरमेंट की वजह से। इंग्लिश की तरफ आप देखेंगे, थर्ड ऑप्शन जो है वो आप इंग्लिश देखेंगे। ये कह रहा है कि यानी नेचर और नर्चर दोनों ही क्या करती हैं, विकास को प्रभावित करती हैं। बिल्कुल सही है भाई, डेवलपमेंट में हम दोनों ही कारक होते हैं, यानी हमारी हेरिडिटी का भी योगदान होता है और हमारे ठीक है इन्वायरमेंट का भी योगदान होता है, तो दोनों का ही होता है। और मैं हमेशा इसका फॉर्मूला आपके लिए यूज करता हूँ कि आप H into E equal D, ये फॉर्मूला याद रखिएगा, आपका क्वेश्चन कभी गलत होगा ही नहीं। क्या है, H का मतलब हेरिडिटी है, H का मीन्स क्या है, हेरिडिटी है, और E का मतलब इन्वायरमेंट है, और हमारे डेवलपमेंट में दोनों ही क्या हैं, दोनों ही महत्वपूर्ण हैं। ठीक है, ये भी जरूरी है और ये भी जरूरी है। समझ में आ गए? आगे बढ़ें, नेक्स्ट पॉइंट पर चलें। चलो, ये भी सही है कि विकास सामाजिक सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य में, तो बिल्कुल भाई हमारे डेवलपमेंट, सोशल, कल्चर, ये दोनों ही चीज़ें इंपोर्टेंट होती हैं। तो ऑप्शन क्या बनेगा हमारा फिर, ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है। हमें क्या पकड़ना था डियर स्टूडेंट्स, हमें क्या फाउंड करना था, तो हमें फाउंड करना था कि कौन, कौन सा नहीं है। इसका मतलब फिर हमारा फर्स्ट ऑप्शन जो होगा वो हमारा सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ बिल्कुल सभी लोगों का आंसर आया। अजेश यादव जी, स्वाति, श्रुति, जितने विद्यार्थी जुड़े हैं। चलो अब सेकंड क्वेश्चन आ चुका है जो जस्ट मैंने अभी आपको समझाया है, बिल्कुल ठीक है। अश्विनी पांडे जो जस्ट बेटा आपने अभी लिखा है, श्रुति, कि सर विकास के दो ही हम कह सकते हैं दिशा जो होती है वो इस प्रकार से होती है। देखिएगा अगर आपसे पूछे कि निश्चित दिशा कौन सी होती है, तो एक तो आप सेपेलोकॉडल बताते हैं, सेपेलो सेपेलोकॉडल बताते हैं, और दूसरा प्रॉक्सिमोडिस्टल। ठीक है, इसे क्या कहा जाता है, इसे कहा जाता है शीर्षगामी। क्या कहते हैं इसे? शीर्षगामी कहते हैं। और इसे क्या कहा जाता है, इसे कहा जाता है क्या, इसे बोलते हैं समीप दूराभिमुखी कहा जाता है। बेटा सेपेलोकॉडल का मीन्स क्या है? सेपेलोकॉडल का मीन्स होता है सिर से, सिर से पैर की ओर, ठीक है, सिर से पैर की ओर होता है। और प्रॉक्सिमोडिस्टल का मीन्स क्या है? प्रॉक्सिमोडिस्टल का मीन्स होता है कि ये जो हमारा केंद्र है, यानी हमारे हृदय से हमारी बाहर की तरफ, हमारी फिंगर की तरफ होता है। अगर डेवलपमेंट ऐसे चल रहा है तो ये हमारा कौन सा माना जाएगा? ये हमारा प्रॉक्सिमोडिस्टल। ये कह रहा है कि शीर्षगामी सिद्धांत किस क्षेत्र पर लागू होता है, बताओ। गामक सिद्धांत पर, भाषा सिद्धांत पर, संज्ञानात्मक सिद्धांत पर, नैतिक सिद्धांत पर, किस पर होता है? तो सिर से पहले, पहले सिर का डेवलपमेंट होगा, इसके बाद में पैर का डेवलपमेंट होगा। पहले सिर का होगा, फिर किसका होगा, बाद में पैर का होगा। तो हम किसका होगा? ये हमारा मोटर डेवलपमेंट से रिलेटेड है। मोटर मतलब होता है गामक विकास, ठीक है, शारीरिक विकास से। किससे है ये? शारीरिक विकास। ये भी क्वेश्चन याद रखिएगा, शारीरिक विकास। कोई डाउट यहां तक? आगे बढ़े, चलो नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। इसका आंसर क्या बनेगा? इसका सब फर्स्ट बनेगा। क्या बनेगा? ये सब हमारे लिए रॉन्ग है। ये भी डेवलपमेंट के पार्ट्स हैं डियर स्टूडेंट्स, ये भी डेवलपमेंट्स के पार्ट्स हैं, ये भी डेवलपमेंट्स के पार्ट्स हैं, बट हमसे पूछ कौन सा रहा? हमसे केवल ओनली, ओनली सेफेलोकॉडल हमसे पूछ रहा है, इसलिए हम लोगों को केवल इसी की तरफ चलना है। अन, अगर वैसे बात करता है तो हम कहते हैं ये भी क्या है, डेवलपमेंट्स के पार्ट्स हैं, इसलिए आंसर हमारा फर्स्ट ऑप्शन हमारा जो होगा वो करेक्ट होगा, बिल्कुल। हाँ आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन है तीसरा, कह रहा है कि लैंग्वेज के डेवलपमेंट की बात कर रहा है। भाई लैंग्वेज के डेवलपमेंट के लिए सबसे सेंसिटिव पीरियड पूछ रहा है कि भाई भाषा के विकास के लिए सबसे अच्छा पीरियड कौन सा है, सबसे महत्वपूर्ण काल कौन सा है। पहला ऑप्शन दिया आपके सामने, ठीक है, जन्म से पूर्व। भाई गर्भावस्था में तो लैंग्वेज का डेवलपमेंट होता नहीं है, तो हम कहेंगे सर ये तो हमारे लिए रॉन्ग है, प्रीनेटल पीरियड तो होगा नहीं। क्यों? क्योंकि गर्भावस्था में भाषा का विकास थोड़ी होता है। भाषा विकास कब होता है सर? कि जब बच्चा जन्म ले लेता है तो जन्म के बाद हम कहेंगे कि बच्चे का क्या है, लैंग्वेज का डेवलपमेंट शुरू होता है। तो फर्स्ट ऑप्शन तो सर हमारा रॉन्ग हो गया, ठीक है। अब ऐसा तो नहीं सर डी ऑप्शन कह रहा है युवावस्था, भाई युवावस्था में लैंग्वेज का डेवलपमेंट होता है क्या? वो तो उसका परिपक्व काल होता है, ठीक है, यानी एडोलसेंस एज तो क्या है उसका, क्या है मैच्योर, क्या है एडोलसेंस एज में तो बच्चा मैच्योरिटी को प्राप्त करता है, इसलिए हमारा डी ऑप्शन भी रॉन्ग है। तो क्या बनेगा हमारा? हमारा बनेगा अर्ली चाइल्डहुड पीरियड बनेगा कि सर ये जो होता है दो से सात वर्ष तक की जो अवस्था होती है ये लैंग्वेज के डेवलपमेंट के लिए बहुत ही संवेदनशील पीरियड होता है, इसलिए ऑप्शन क्या बनेगा हमारा, सेकंड ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा। समझ में आ गया कि लैंग्वेज डेवलपमेंट के लिए सबसे इंपॉर्टेंट जो पीरियड है, सबसे सेंसिटिव पीरियड की बात की जाए, सबसे संवेदनशील की बात की जाएगी तो हमारा कौन सा आंसर आएगा कि सर दो वर्ष या तीन वर्ष से लेकर जो सात वर्ष तक, छः वर्ष तक का जो पीरियड है वो बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। जैसे गोडनएप साहब जो साइकोलॉजिस्ट थी उनका कहना था कि बच्चे का जो आधा जो विकास जो हो जाता है वो तो उसका क्या हो जाता है, तीन वर्ष में ही हो जाता है। ठीक है, तो कई लोगों ने डेवलपमेंट को बहुत महत्वपूर्ण माना है। ठीक है, कौन से पीरियड को, यानी तीन वर्ष के बाद के। फोर्थ क्वेश्चन है, हमेशा आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है सोशलाइजेशन से, इसलिए जब आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ ही रहा है तो क्यों ना फिर हम इसको एक बेटर तरीके से इसको हम समझ ही लेते हैं। देखो सोशलाइजेशन का मतलब होता है कि समाज के जो रूल्स रेगुलेशन हैं उनको समझना और उनके अकॉर्डिंग अपने आप को एडजस्ट करना। आप जिस घर परिवार में रहते हैं अगर वहाँ के नियम कानून के अनुसार अगर आप नहीं चलते हैं, ठीक है, तो आप वहाँ अपने आप को एडजस्ट नहीं कर पाओगे। आप जिस समाज में रहते हैं वहाँ के रूल्स रेगुलेशन को अगर आप फॉलो नहीं करोगे तो वहाँ अपने आप को एडजस्ट नहीं कर पाओगे। तो सोशलाइजेशन की प्रोसेस के द्वारा हम अपने आप को एडजस्ट कर पाते हैं। जिस घर परिवार समाज से हम में रहते हैं, जहाँ से हम बिलोंग करते हैं, ठीक है, तो बस उन्हीं रूल्स रेगुलेशन को समझना ही सोशलाइजेशन कहलाता है। और जब से बच्चा घर परिवार के नियमों को समझना शुरू कर देता है, समझ जाओ उसके अंदर सोशलाइजेशन की प्रोसेस शुरू हो चुकी है। अब सोशलाइजेशन की प्रोसेस कभी खत्म नहीं होती है, ठीक है। हम जिस प्रकार के समाज में जाते हैं उस प्रकार के हम नियम कानूनों को सीख लेते हैं, सोशलाइजेशन। हम विद्यालय में पहुंचते हैं, विद्यालय में, ठीक है, हम समाज विद्यालय के जो रूल्स रेगुलेशन है हम उनको सीखते हैं, तो वो भाई विद्यालय में सोशलाइजेशन हो रहा है, ठीक है। जिस धर्म में हम बिलोंग करते हैं, जिस धर्म को हम मानते हैं, उस धर्म के नियम कानूनों को सीख रहे हैं, तो वो भी सोशलाइजेशन है। तो सोशलाइजेशन की प्रोसेस तो चलती रहती है। यानी कहने का मतलब जब तक लाइफ है बेटा तब तक सोशलाइजेशन है, यानी सोशलाइजेशन की प्रोसेस कभी समाप्त नहीं होती है। समाजीकरण की प्रक्रिया तो चलती रहती है, ठीक है, कि हम डे बाय डे कुछ ना कुछ जीवन में सीखते हैं, नियमों को बदलाव करते हैं, तो सोशलाइजेशन की प्रोसेस होती रहती है। अब ये कह रहा है कि परिवार आरंभ में होने वाली वह प्रक्रिया जिसमें बच्चे अपनी व्यक्तिगत पहचान, ठीक है, पहचान जानना शुरू करते हैं, भाषा सीखते हैं और आरंभिक संज्ञानात्मक कौशल विकसित करते हैं, तो क्या कहलाती है। देखिएगा, याद रखिएगा, फैमिली हमारे लिए कभी भी सेकेंडरी नहीं हो सकती। फर्स्ट पॉइंट, भाई परिवार हमारे लिए कभी द्वितीय नहीं बन सकता, परिवार हमारे लिए क्या है, प्राइमरी है।
और परिवार से हम जो सीखते हैं वो कैसा सोशलाइजेशन है, इनफॉर्मल होता है। हमारे घर में कोई हमें क्लास थोड़ी लेता हमारी कि आज बेटा आज आपकी ये क्लास होगी, आज आपको ये पढ़ाया जाएगा, नहीं। घर में तो हम जो घर में जिस प्रकार से लैंग्वेज है, जिस प्रकार से कार्य हो रहे हैं उनको हम देख रहे हैं, ठीक है, तो हम कह सकते हैं कि अनकॉन्शियस माइंड से हम उनको क्या कर रहे हैं, ठीक है, हम उनको एक्वायर्ड कर रहे हैं। हाँ, क्या कर रहे हैं, तो इधर देखिएगा डियर स्टूडेंट्स, तो देखिएगा हमारा जो फैमिली है, परिवार हमारी प्राइमरी है, पहला पॉइंट कि परिवार तो प्राइमरी बन गया। दूसरा पॉइंट, परिवार इनफॉर्मल है, चलो अनौपचारिक लिख लिया। कैसा है? इनफॉर्मल, जिसका कोई तौर तरीका नहीं होता है, ठीक है। हाँ, अब आइएगा इस पॉइंट पर, कोई तौर तरीका नहीं होता। अच्छा, परिवार में ऐसा तो नहीं है कि हम किसी से वार्ता ना करते हो, भाई वार्ता करते हैं, तो फिर परिवार कैसा बन गया? परिवार सक्रिय भी होता है, होता है कि नहीं होता है, ठीक है। हाँ, तो अब देखिएगा आपके सामने इतने सारे ऑप्शन हैं। अब हम चलते हैं किस पर। पहला कह रहा है प्राइमरी एजेंसी, तो भाई परिवार को प्राइमरी लगा दो, ठीक है। हाँ, द्वितीय एजेंसी हो नहीं सकता। अच्छा, ये कह रहा है हाइड और ये कह रहा है लेटेंट और ये कह रहा है क्या, ठीक है, सक्रिय समाजीकरण। अब जब इस प्रकार का अगर क्वेश्चन आ जाए डियर स्टूडेंट्स, तो फिर आप इनको भूल जाना, क्योंकि ये भी सोशलाइजेशन में आते हैं, ये भी आते हैं, इनको भूल जाना। फिर आपको केवल यही याद रखना है कि सबसे पहला पॉइंट है प्राइमरी, फर्स्ट पॉइंट है प्राइमरी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। लॉरेंस कोलबर्ग के सिद्धांत के अनुसार, एक क्वेश्चन बेटा आपके एग्जाम में आएगा लॉरेंस कोलबर्ग। देखिएगा, आपने जीन पियाजे साहब के बारे में पढ़ा होगा। जीन पियाजे ने भी मॉरल डेवलपमेंट का सिद्धांत दिया था। जीन पियाजे साहब ने मॉरल डेवलपमेंट थ्योरी दी थी, नैतिक विकास का सिद्धांत दिया था। इन्होंने विकास की चार स्टेजेस बताई, यानी इन्होंने, ठीक है, डेवलपमेंट यानी मॉरल डेवलपमेंट की फोर स्टेजेस बताई थी। किसने? पियाजे साहब ने। लेकिन बाद में लॉरेंस साहब ने, ठीक है, सिद्धांत दिया कौन सा? नैतिक विकास। हम कह सकते हैं कि नैतिकता को और बढ़ाया और इसको विकसित किया ब्रॉड लेवल पर, वो किया लॉरेंस कोलबर्ग ने। यानी नैतिकता को और विस्तार जो किया, ठीक है, ये क्या किसने किया? लॉरेंस कोहलबर्ग ने किया। अब ये स्विट्जरलैंड के साइकोलॉजिस्ट थे कौन? जीन पियाजे साहब। और लॉरेंस कोलबर्ग अमेरिकन साइकोलॉजिस्ट है, ठीक है। दोनों की विचारधारा में थोड़ा डिफरेंस रहा, अंतर रहा दोनों की विचारधारा में, ठीक है। इन्होंने डेवलपमेंट की थ्री लेवल दिए। देखो लेवल पूछेगा तो आप थ्री बताएंगे, लेवल कितने दिए? लेवल थ्री दिए। और स्टेजेस कितनी बताई? सिक्स स्टेजेस बताई। किसने? लॉरेंस कोलबर्ग।
अब ये कह रहा है कि वह चरण जिसमें चिंतन शुरुआती, यानी कि सिद्धांत के अनुसार किस चरण पर नैतिक चिंतन शुरुआती सामाजिक परिप्रेक्ष्य पर आधारित होता है। सामाजिक की बात कर रहा है। अब तीन स्टेजेस आपको पता होना चाहिए। देखिए पहला कौन सा है आपके सामने, देखिए तीन उन्होंने जो लेवल बताए हैं, कौन कौन से लेवल बताए हैं कि सर पहला लेवल तो ये होगा, ये आपके सामने लिखे हैं भाई, पहला लेवल ये है, एल वन कर देता हूं इसको, दूसरा है एल टू, तीसरा है एल थ्री। एल थ्री ये बेटा कोई होता ही नहीं है, इसलिए इसको काट दो, ये नहीं होता, ठीक है। अब ये क्या कह रहा है कि सामाजिक परिप्रेक्ष्य पर आधारित होता है, यानी कि जहां पर नैतिकता किस पर आधारित होती है, समाज पर आधारित होती है, ठीक है, क्या कि जैसा समाज होगा वैसी नैतिकता होगी। मतलब समाज में जिस प्रकार की रीति रिवाज हैं, जिस प्रकार की परंपराएं हैं, वैसी ही नैतिकता होगी। यानी समाज में जिस प्रकार की परंपराएं हैं वैसी ही हमारी क्या होगी, नैतिक चिंतन होगा। तो फिर राइट ऑप्शन क्या बनेगा हमारा, बी ऑप्शन बनेगा। बहुत बढ़िया, क्या बनेगा आंसर, बी बनेगा। समझ में आया सर ये क्या होता है? अरे यहां पर बच्चा सेकंड जो लेवल जो होता है, यानी जिसे कन्वेंशनल कहते हैं, कन्वेंशनल लेवल वो लेवल होता है जहां पर बच्चे, ठीक है, नैतिक यानी परंपराओं की बात करते हैं, कहते हैं परंपराएं हैं और इनको हमें मानना पड़ेगा, परंपराओं को बदला नहीं जा सकता, जिस प्रकार की हमारे घर की परंपराएं हैं वो हमको मानना ही पड़ेगा, उनमें किसी प्रकार का कोई संशोधन नहीं हो सकता है। लेकिन बच्चा अगर ये कह रहा है कि नहीं परंपराओं को बदला जा सकता है, ये परंपराएं हमने बनाई और आज अगर हम इनका फॉलो, आज, आज अगर हम इनको फॉलो नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है, इनका पालन नहीं कर पा रहे हैं, तो इनको हम बदल सकते हैं। तो जब बच्चा अगर, ठीक है, परंपराओं को बदलने की बात करे तो समझ जाना बच्चा किस स्तर में आ चुका है, यानी कि बदलने की बात करे तो फिर बच्चा किसमें आ गया है, लेवल थ्री में आ गया है। लेकिन कह रहा है कि नहीं जैसी है वैसी मानना पड़ेगा, ठीक है, तो जैसी है वैसा ही मानना पड़ेगा, तो वो किसमें आ गया, यानी कन्वेंशनल में आ गया। और ये लोग तो जानते ही नहीं हैं, प्री कन्वेंशनल लोग तो जानते ही नहीं हैं परंपराएं क्या होती हैं, तो फिर वह मानने की बात तो आती नहीं है कि वो परंपराओं के आधार पर कोई कार्य करे, ठीक है। तो फर्स्ट ऑप्शन हमारा क्या है, गलत है, सेकंड ऑप्शन हमारा सही है। Next six question, six question आपके सामने कि पियाजे के सैद्धांतिक दृष्टिकोण से नई सूचनाओं को अपने मौजूदा स्कीमा में शामिल करना क्या कहलाता है? यानी नई सूचनाएं जो न्यू इंफॉर्मेशन है उनको क्या करना है, हमको शामिल करना है। और मैंने इसका एक कीवर्ड आपको बताया था, अगर आपको याद हो तो मेरी क्लास, अगर ऑफलाइन में, और एक दिन मैंने आपको मैराथन क्लास ली थी उसमें भी मैंने आपको समझाया था कि अगर आपको ये वर्ड आ जाए, देखिएगा ये कह रहा है कि नई सूचनाओं को जो मौजूदा स्कीमा, स्कीमा मतलब होता है नॉलेज, स्कीमा मतलब होता है ज्ञान, यानी कि नई सूचनाओं को पुराने ज्ञान में शामिल करना, शामिल किया जा रहा है, बदला तो नहीं जा रहा है, संशोधन तो नहीं हो रहा है। इधर देखिएगा, अगर बदलाव की बात ना हो, परिवर्तन वर्ड ना आ जाए, ना आए परिवर्तन, संशोधन ना लिखा हो, अगर एग्जामिनर हमसे कह, कहता है कि एक बच्चा जो है वो नए ज्ञान को पुराने ज्ञान से जोड़ता है या पुराने ज्ञान को नए ज्ञान से जोड़ता है, लेकिन जब तक ये वर्ड उसके अंदर ना मेंशन हो, बदलाव, परिवर्तन, संशोधन, तब तक आप एक ही आंसर मानोगे क्या, सब तक आप लगाओगे एसिमिलेशन। क्या लगाओगे? एसिमिलेशन, यानी कि समावेशन। हिंदी में क्या कहते हैं एसिमिलेशन को? हिंदी में, ठीक है, समावेशन या आत्मसातकरण कहा जाता है। लेकिन अगर ये क्वेश्चन अगर ये कह देता कि नई सूचनाओं को अपने मौजूदा स्कीमा में परिवर्तन करते हुए, अगर यहाँ वो परिवर्तन वर्ड मेंशन कर देता तो हमारा ऑप्शन, हमारा आंसर बदल जाता और तब हम चलते किसकी तरफ? एकोमोडेशन की तरफ। समझ में आ गया? दोनों में डिफरेंस पता है। तब हम किसकी तरफ चलते? तब हम एकोमोडेशन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सेवन क्वेश्चन पर आइएगा। मीना अब शब्दों का उपयोग करने लगी है तथा यह समझने लगी है कि शब्द वस्तुओं के प्रतीक हैं, अब तर्क करने लगी है, परंतु परंतु वह परंतु संप्रत्यों का संरक्षण और क्रमबद्धता नहीं कर पा रही है। अब एक चीज याद करो, मैंने बताया था कंजर्वेशन कहां पर आता है, बोलो संरक्षण कहां पर आता है? तो आप कहोगे सर संरक्षण तो किसमें आता है? कंक्रीट स्टेज में आता है, मूर्त संक्रियात्मक काल में आता है। किस स्टेज में आता है? मूर्त संक्रियात्मक काल में। लेकिन एक क्वेश्चन को पढ़ो, क्या कह रहा है? नहीं कर पा रहा है। इसका मतलब है कि अब बच्चा इससे पहले की स्टेज में है। अब बच्चा किससे है? इससे पहले की स्टेज में है। तो कंक्रीट से पहले की स्टेज कौन सी होती है? फिर आप कहोगे सर कंक्रीट से पहले की तो भाई क्या होती है? प्री ऑपरेशन होती है। क्या होती है? प्री ऑपरेशन स्टेज होती है, यानी पूर्व संक्रियात्मक काल होता है। और इसकी जो टाइम पीरियड होता है वो होता है to to seven year. Option क्या बनेगा? फर्स्ट ऑप्शन जो है वो हमारा सही होगा। बहुत बढ़िया। नैन्सी, अजेश यादव, हिमांशी, बिल्कुल सही आंसर किया। रश्मि, आगे बढ़े बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन लाइक करो भाई सभी लोग जितने लोग जुड़े हैं सेशन को। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, जेडपीडी का बेटा हर बार आपके एग्जाम में आता है जेडपीडी का क्वेश्चन। इन क्वेश्चन को तुम जितनी बार कर रहे हो ना, ये आपके दिमाग में आपके जो कॉन्सेप्ट हैं वो और स्ट्रांग हो रहे हैं। अब जेडपीडी क्या होता है, कौन बताएगा जेडपीडी?
बेटा मैं ये नहीं पूछ रहा हूं, ये तो आसान क्वेश्चन है कि भैया ये जेडपीडी दिया किसने था, तो आप तो लगा दोगे वाइगोत्स्की, लेकिन मैं ये जानना चाहता हूं जेडपीडी होता क्या है, जेडपीडी का मीन्स क्या है, जेडपीडी का जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट क्या होता है, बताओ जल्दी से। देखिएगा यहां समझिएगा जेडपीडी होता क्या है। आप खुद कितना कर सकते हैं कि सर फॉर एग्जांपल के लिए कि मैंने सर खुद के द्वारा मैंने 50 तक मैंने जो है वो काउंटिंग कर ली, काउंटिंग मैंने याद कर ली है चीज़ों को, या दस पाँच तक सर मैंने पहाड़े याद कर ली, टेबल मैंने याद कर ली। कहाँ तक कर ली बेटा आपने? 5 तक टेबल आपने याद कर ली, ठीक है बेटा। ये जो 5 तक आपने टेबल याद किया जिसमें आपने किसी की मदद नहीं ली, किसी भी टीचर की, किसी भी बुक की, किसी फ्रेंड की, किसी की मदद नहीं ली, ऐसा कार्य जो आपने खुद की मदद से किया है जिसमें आपने किसी की मदद नहीं ली, उसे हम साइकोलॉजी की भाषा में जेड ए डी कहते हैं। क्या कहते हैं? Z A D. अब ये जेड ए डी का मतलब क्या है? जेड ए डी का मतलब होता है जोन ऑफ एक्चुअल डेवलपमेंट, वह क्षेत्र जो सर हमने विकसित किया है जिसके लिए हमने किसी की मदद नहीं ली है, यानी जोन ऑफ एक्चुअल डेवलपमेंट। अब आपको आपको ठीक है, यानी कि 6 का टेबल आपको याद करना है। अब आपको 6 का टेबल आपसे याद नहीं हो रहा, मान लो आपको टेबल नहीं आता 6 का, ठीक है, चीजें आपको नहीं आ रही हैं। अब आप किस व्यक्ति से मदद लेने जाओगे? जिसको 6 का टेबल आता होगा, भाई 6 का टेबल जिसको आता होगा, राइट। क्या आप उस व्यक्ति से मदद लेंगे जिसको टेबल आते ही नहीं है बिल्कुल, या जिसको 4 तक टेबल आते हैं उससे पूछोगे भाई 6 का टेबल कैसे आएगा, क्या वो आपकी मदद कर पाएगा? नहीं। तो आप मदद किससे लेने जाओगे? तो आप कहोगे सर मैं मदद उस व्यक्ति से लूंगा जो ज़्यादा टेबल जानता है। बेटा जो आपसे ज़्यादा टेबल जानता है उसे साइकोलॉजी की भाषा में क्या कहेंगे? जो आपसे ज़्यादा नॉलेज रखता है उसे हम साइकोलॉजी की भाषा में एम के ओ कहेंगे, मोर नॉलेजेबल अदर, यानी वो व्यक्ति जो हमसे क्या रखता है, ज़्यादा नॉलेज रखता है। अब आप इसके पास गए कि भैया हमको छः का टेबल सिखा दो, उन्होंने कहा बिल्कुल। इन्होंने कहा तुम ऐसा करो, ठीक है, तुम क्या करो छः में मल्टीप्लाई कर दो, वन का मल्टीप्लाई करोगे तो सिक्स आ जाएगा, सिक्स में तुम टू का मल्टीप्लाई करोगे तो ट्वेल्व आ जाएगा। अब इसने आपकी हेल्प कर दी, लेकिन पूरी हेल्प नहीं की इसने। इसने कहा तुम ऐसा करते जाओ तुमको टेबल आ जाएगा। हम करते गए भैया, हमने ऐसा करते गए, ठीक है, ठीक है। अब मान लीजिए आगे हमसे मल्टीप्लाई नहीं हो रहा, कि यहाँ तक तो हमने कर लिया, आगे हमसे मल्टीप्लाई नहीं हो रहा, ठीक है, आगे हमसे मल्टीप्लाई नहीं हो रहा, तो हम दोबारा कहें कि भैया आप कैसे करें, तो उन्होंने कहा कोई बात नहीं, ठीक है, आपको फोर का फोर तक नहीं हो पा रहा ना, तो आप दो बार कर दो इसको, ठीक है, ऐसा करो आप दो बार जमा कर दो इसको, ट्वेल्व ट्वेल्व को जमा कर दो तो आ जाएगा आपका। तो हमने कहा भैया दो बार जमा कर दिया तो अब आ गया, तो हमने ये कर दिया यहाँ पर। अब हम जब हमें ज़रूरत हो रही तो हम उस व्यक्ति से मदद ले रहे हैं, और जब हमको ज़रूरत नहीं है तो मदद नहीं ले रहे। बेटा ये जो हेल्प जो मिल रही है हमको, इस हेल्प को हम लोग साइकोलॉजी की भाषा में क्या कहते हैं, स्कैफोल्डिंग के नाम से जानते हैं। इसी को क्या कहते हैं, स्कैफोल्डिंग। यानी स्कैफोल्डिंग क्या होती है, अस्थायी सहायता। अब आपने छह का टेबल सीख लिया, याद हो गया आपको, भाई छह का टेबल आपको आ गया। अब आपसे पूछे कि जेडपीडी कितना है, तो आप केवल बताओगे सर जो छह का टेबल है वही जेडपीडी है। क्यों? क्योंकि जेडपीडी का मतलब होता है कि वह कार्य, वह क्षेत्र, वह अधिगम, वह सीखना जो हमने दूसरों की मदद से सीखा है, यानी ओनली किसी की हेल्प से सीखा गया, अदर पर्सन की हेल्प से जो लर्न किया गया है वही आपका क्या माना जाएगा, जेडपीडी माना जाएगा। तो जेडपीडी केवल आपका सिक्स ही है, फाइव नहीं है। फाइव तक टेबल तो आपने खुद ने सीखे थे। अब मदद ली आपने, टेम्परेरी मदद ली, वो क्या कहलाएगी, स्कैफोल्डिंग कहलाएगी। मदद देने वाला क्या कहलाएगा, एमको कहलाएगा। और जो हमने उसकी सहायता सीखा वो क्या कहलाएगा, वो जेडपीडी कहलाएगा। बेटा समझ में आ गया, इसका आंसर क्या बनेगा, डी। अब मुझे पूरा विश्वास है कि अब ये क्वेश्चन आ गया आपके एग्जाम में, तो अब आप इसे गलत नहीं करोगे, बिल्कुल सही कर कर आओगे। समझ में आएगा नैन्सी, रश्मि, मधु, ठीक है। हालांकि कई बार भी कॉन्सेप्ट मैं आपको समझा चुका हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। ये आ गया बेटा अगला क्वेश्चन वाइगोत्स्की से। कौन सा कथन लेव वाइगोत्स्की के मूल सिद्धांत को सही मायने को दर्शाता है? वाइगोत्स्की किस चीज में बिलीव करते हैं? देखो वाइगोत्स्की तीन चीजों में बिलीव करते हैं। वाइगोत्स्की कहते हैं कि बच्चे समाज में रहकर सीखते हैं। वाइगोत्स्की कहते हैं कि संस्कृति की वजह से सीखते हैं। वाइगोत्स्की कहते हैं कि भाषा की वजह से सीखते हैं। वाइगोत्स्की कहते हैं कि बच्चे जो होते हैं वो सक्रिय होते हैं, ठीक है, ज्ञान का निर्माण करते हैं। बेटा जो जिस ऑप्शन में मिल जाए वही आपका ऑप्शन सही होगा। ये कह रहा है कि बेटा अनकॉन्शियस होते हैं। बेटा अनकॉन्शियस का मतलब होता है यानी कि नॉन एक्टिव पर्सन। क्या बच्चे नॉन एक्टिव हैं? तो ये ऑप्शन तो यही इनकरेक्ट होगा, इसको रीड करने की जरूरत ही नहीं है। बच्चा एक सामाजिक क्रिया है, यानी अधिगम एक सोशल क्रिया है, बिल्कुल सही है। ये कह रहा है कि उत्पत्ति मूलक, ठीक है, की बात कर रहा है, यानी कि जेनेटिक की बात कर रहा है बेटा, ये तो बिल्कुल गलत है। या आक्रमणता की बात कर रहा है, गलत है। यानी ऑप्शन क्या बनेगा हमारा, यानी कि learning is a social process. क्या है बेटा, learning is a social process. Next, progressive education का क्वेश्चन आया है, इसको तुम ना भी पढ़ो मत पढ़ो। देखो प्रोग्रेसिव एजुकेशन के क्वेश्चन को तुम ज्यादा दिमाग मत लगाया करो, केवल यही देखा करो कि कहाँ पर बच्चे के सहयोग की, व्यक्तिगत भिन्नताओं की, समाज की समस्या समाधान की बात हो रही है। क्या दंड आएगा बेटा, कंपटीशन वर्ड आएगा? नहीं आएगा। क्या मानकीकृत वर्ड आएगा? नहीं आएगा। अब देखते हैं, केवल अधिगम का मूल्यांकन के स्थान पर अधिगम के लिए मूल्यांकन पर बल देता है। अब आप कहोगे सर आप तो हमेशा केवल को गलत करवा देते थे। बेटा आप पूरा पढ़ो तो सर, क्या कह रहा है, केवल अधिगम का मूल्यांकन के स्थान पर अधिगम के लिए, यानी कि ऑफ असेसमेंट के स्थान पर फॉर असेसमेंट की बात हो रही है। और मैंने समझाया कि जहां फॉर दिख जाए बेटा वही आपके लिए सही है, क्योंकि फॉर का मतलब होता है लर्निंग कराना, तो इसलिए ऑप्शन हमारा क्या बनेगा, डी बनेगा। क्या बनेगा, डी बनेगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, और ये रहा भाई आपके सामने 11 क्वेश्चन। समझ में आया भाई सभी विद्यार्थी? चलो आगे बढ़े। अश्विनी, हेमा, मधु, चलो क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा विकास के सिद्धांत इस बात का समर्थन करता है कि बच्चे में संज्ञानात्मक विकास सांकेतिक भाषा विकास का क्या है, पूर्वगामी है। बताओ, बहुत बढ़िया है, बताओ क्या बनेगा इसका आंसर। 11 का आंसर बताइएगा सभी लोग। अब कैसे समझे सर इसको, कॉग्निटिव डेवलपमेंट पे किसकी बात कर रहा है, यानी ये कह रहा है कि भाषा विकास का पूर्वगामी है, ठीक है, सांकेतिक विकास, तो कौन आएगा? कोई बी कर रहा है, कोई ए आंसर कर रहा है, तो कौन आएगा इसमें? इसमें आएगा कौन? प्याजे साहब आएंगे। पहले इसका मीनिंग नहीं समझ पाए आप, ठीक है, क्या कह रहा है पहले, आप पढ़ो क्वेश्चन को। इंग्लिश तो आ, बेटा इंग्लिश तो पढ़ी होगी ना, ठीक है। अब ये कह रहा है कि भाषा विकास का पूर्वगामी है, यानी कि सांकेतिक का मतलब बेटा थॉट, सिंबल। तो अगर जो वो कहते हैं कि विचार पहले आते हैं, याद करो विचार पहले आते हैं, विचार पहले आते हैं और भाषा बाद में आती है, और लैंग्वेज बाद में आती है, भाषा बाद में आती है। ये कौन कहता है? ये कहता है वाइगोत्स्की, नहीं जीन प्याजे। जीन प्याजे का कहना है कि पहले विचार आते हैं, बाद में भाषा आती है। यानी विचार ही क्या करते हैं भाई, हमारे दिमाग पर संकेत आएगा तभी तो वो हम उस संकेत को बाहर निकालेंगे, ठीक है। तो ऑप्शन क्या बनेगा हमारा? फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट होगा। ट्वेल्व क्वेश्चन बेटा, एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में रूढ़िवादिताओं से आता है। चलो क्वेश्चन कह रहा है कि जेंडर रूढ़िवादिता को रोकने के लिए एक अध्यापक द्वारा कक्षा में प्रयोग की जाने वाली कौन सी विधि उचित नहीं है, यानी कि जिससे जेंडर रूढ़िवादिता को रोका नहीं जा सकता। अब जेंडर रूढ़िवादिता जानते हैं सर, ऐसी विचारधाराएं बेटा, बंडूरा की थ्योरी आती नहीं है इसमें, ठीक है। बंडूरा की सोशल लर्निंग थ्योरी है, सोशल लर्निंग थ्योरी है, ठीक है। बंडूरा कहते हैं कि बच्चे समाज में रहकर सीखते हैं, जैसा समाज होगा बेटा बच्चा वैसे सीखोगे। तुम अगर बच्चों को अगर गलत दिखाओगे या उनके सामने गलत व्यवहार करोगे तो बच्चे भी गलत ही करेंगे, बस ये है। बंडूरा साहब कहते हैं, ठीक है, उन्होंने अनुकरण पर जोर दिया था। वो कहते हैं कि बच्चे समाज में नकल कर कर सीखते हैं, तो जैसा समाज होगा बेटा वैसा ही सीखेंगे। अगर हम अपने पेरेंट्स के साथ अच्छा व्यवहार करेंगे तो हमारे बच्चे भी तो क्या करेंगे, हमारे साथ अच्छा व्यवहार करेंगे। क्यों? क्योंकि वो देखते भी तो वही है ना। तो बंडूरा साहब यही कहते हैं कि जैसा तुम व्यवहार दोगे वैसा ही वो सीखते हैं, ठीक है। तो ये थी उनकी सोशल लर्निंग थ्योरी। आ जाओ, ये है बेटा नहीं रोका जा सकता। अच्छा, रूढ़िवादिताओं की बात कर रहे थे बेटा, रूढ़िवादिताएं क्या होती हैं? रूढ़िवादिता, रूढ़िवादी, भाई रूढ़िवादी सर ऐसी विचारधारा जिसके पीछे कोई तर्क ही नहीं है, बिना तर्क के आधार पर हम कह दें उसी विचारधारा को रूढ़िवादी विचारधारा। जिसे हम कहें कि लड़कियां गणित में कमजोर होती हैं, बेटा इसके पीछे कोई तर्क है? कोई तर्क नहीं। तो एक ऐसी विचारधारा है रूढ़िवादी। या वुमेन खाना बनाने के लिए होती है, कैसी विचारधारा? रूढ़िवादी विचारधारा। आज आप देखिएगा साइंस के क्षेत्र में, गणित के क्षेत्र में सब जगह आपको गर्ल्स मिल जाएंगे, तो आप ये नहीं कह सकते कि वुमेन जो है वो खाना बनाने के लिए होती हैं। तो ये कैसी विचारधारा? हमारी रूढ़िवादी विचारधारा। तो ये कह रहा है कि एक रूढ़ी विचारधारा की रोकने के लिए सही विधि नहीं है, यानी सही मेथड नहीं है। ये आपको देखना है कौन सी मेथड जो है वो सही नहीं है। यहां तक समझ में आया? पहले एक बार कमेंट्स करिएगा। चलो आगे बढ़े। हाँ, ये कह रहा है कि जेंडर पक्षपात को चुनौती देना, कक्षा में बालक बालिकाओं को अलग अलग बैठने की व्यवस्था करना, ठीक है।
और जेंडर भेदभाव पर चर्चा करना, ऐसे उदाहरण का प्रयोग करना जिससे लड़के और लड़कियों के गैर परंपरागत भूमिकाओं में दिखाई दे रहे हैं। बताओ क्या आंसर बनेगा ट्वेल्व का। क्वेश्चन समझ में आ गया कि अध्यापक द्वारा प्रयोग में लाई जाने वाली विधि कौन सी उचित नहीं है, कौन सा उसको नहीं करना चाहिए, कौन सी उचित नहीं है। देखो जेंडर पक्षपात को चुनौती देना ये तो करना चाहिए सर, कैसे करें सर ये? अरे जब वुमेन्स अगर मान लीजिएगा कि ऑटो चला रही है तो वो तो जेंडरवाद को क्या कर रही है, चलो चैलेंजेस कर रही है ना कि वुमेन्स ये भी कर सकती हैं, तो ये तो एक चुनौती दी ना उन्होंने, तो ये तो हमारे लिए क्या है, पॉजिटिव है। हमें तो नेगेटिव सेंस देखना है, तो सर ये ऑप्शन हमारा सही नहीं है, कट गया, हमें तो नेगेटिव ऑप्शन देखना है। ये कह रहा है कक्षा में बालक बालिकाओं को अलग अलग बैठने की व्यवस्था करना, क्या ऐसा करना चाहिए? अगर ऐसा करेगा तो इससे जेंडरवाद बढ़ेगा बेटा, इससे बढ़ेगा, रुकेगा नहीं। चर्चा करना, भाई डिस्कशन करेंगे, ठीक है, जेंडरवाद पर कि भाई कैसे आज जो है वो भेदभाव किया जा रहा है, ठीक है, तो ये तो हमारे लिए पॉजिटिव है भाई, ये भी पॉजिटिव है। ये कह रहा है कि ऐसे उदाहरण देना, यानी ऐसे उदाहरणों का प्रयोग करना जिसमें लड़के और लड़कियां गैर गैर परंपरावादी भूमिका में दिखाई दे रहे हैं। अब परंपरावादी कैसे है, जैसे हम कहें कि भाई समाज का जो मार्गदर्शन है वो केवल पुरुष ही कर सकते हैं, तो ऐसे उदाहरण भी दिए जाएं बच्चों के सामने कि देखो महिलाएं भी जो हैं वो समाज का मार्गदर्शन कर रही हैं, ठीक है। अब बच्चे घर में अक्सर भाई बच्चा हमेशा अपनी माँ को देखता खाना बनाते हुए, तो उसके दिमाग में रूढ़िवादिता आ गई कि भाई वुमेन जो होती हैं या जो उसकी सिस्टर है उसके दिमाग में भी आएगी कि ये भी क्या करेगी, खाना बनाएगी। तो इसलिए उसके सामने एक ऐसे उदाहरण रखे कि जहाँ पर देखें देखो यहाँ जो है वो फादर जो खाना बनाते हैं, माँ जो है वो उसकी वो ठीक है बाहर ऑफिस में काम करती है, तो इससे बच्चे के दिमाग में रूढ़िवादिताएं क्या होंगी, समाप्त होंगी। तो ये कह रहा है कि हमें ऐसे उदाहरण देने हैं जो परंपरावादी गैर परंपरावादी हों, तो ये भी पॉजिटिव है। तो बेटा हमारा बना क्या, हमारे सामने बी ऑप्शन बन जाएगा। कोई डाउट इसमें? आगे बढ़ें, ठीक है, समझ में आ गया ये क्वेश्चन। नेक्स्ट ये रहा थर्टीन क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। पारो अपनी पिता की, ठीक है, यानी बढ़ई की दुकान में उनकी सहायता करती है, जहां पर वो लकड़ी के बाड़ई आपने देखा हो जो लोहे का मतलब सॉरी उसका जो लकड़ी का जो काम करते हैं, ठीक है, कि लकड़ी के ब्लॉक टुकड़े को अपनी पिता के द्वारा सिकाई की गतिविधियों में सफलतापूर्वक मापती है। उस हाल में इसे ईडब्ल्यूएस स्कीम के अंतर्गत, ठीक है, ईडब्ल्यूएस जानते हो जो भाई आर्थिक रूप से कमजोर हैं, और ईडब्ल्यूएस के द्वारा उसको क्या मिलेगा, ईडब्ल्यूएस के द्वारा क्या होगा, उसको क्या मिलेगा, ईडब्ल्यूएस में जानते हो आप, ईडब्ल्यूएस में क्या होता है कि हमारा जो राइट टू एजुकेशन एक्ट आया है, तो राइट टू एजुकेशन एक्ट में ये कहा गया है, 2009 जो अधिनियम है, राइट टू एजुकेशन एक्ट ये कहा गया है कि जितने भी निजी स्कूल हैं, यानी जितने भी पब्लिक स्कूल हैं, निजी स्कूल हैं, प्राइवेट स्कूल हैं जितने भी, उन उन जितने भी प्राइवेट स्कूल हैं जो सरकार से सहायता लेते हैं, तो सरकार ने कहा है, ये नहीं, धारा 12 में कहा गया है, धारा बेटा सेक्शन ये पूछा गया था, धारा 12 में कहा गया है कि उन स्कूलों को अपने यहाँ पर 25% सीटें क्या करनी पड़ेंगी, रिजर्व करनी पड़ेंगी। किसके लिए? जो बच्चे आर्थिक रूप से कमजोर हैं उन बच्चों को आपको एडमिशन देना है बिना फीस के, बिना ट्यूशन फीस, बिना परीक्षा फीस, कोई फीस नहीं ली जाएगी उनसे। यानी गवर्नमेंट का ये आदेश है बेटा, इस आरटी एक्ट में कहा गया है कि जो प्राइवेट स्कूल हैं जो सरकार से कोई सहायता लेते हैं, सरकार बहुत सारी फैसिलिटीज देती है प्राइवेट स्कूलों को, तो वो कहते हैं कि जब हम आपको इतनी फैसिलिटी दे रहे हैं तो आप हमारे लिए क्या कर रहे हैं? तो उन्होंने कहा आज से ये होगा कि आपके यहाँ 25% सीट जो है वो रिजर्व हो जाएंगी और वहाँ पर आपको एडमिशन देना पड़ेगा किसको, यानी जो बच्चे आर्थिक रूप से कमज़ोर हैं, ठीक है, उनको, उनसे किसी प्रकार की कोई परीक्षा फीस या कोई किसी प्रकार का कोई टेस्ट या किसी प्रकार का कोई, ठीक है, उसे शुल्क नहीं लिया जाएगा। ये है, समझ में आ गया ईडब्ल्यूएस वाला सिस्टम बेटा। कौन सी धारा में है ये क्वेश्चन आ चुका है, कौन सी धारा में? धारा 12 में है बेटा। कौन सी में? यानी आरटी एक्ट की धारा किसमें दिया गया है? ठीक है, 12 में दिया गया है। आगे कह रहा है उसे हाल ही में ईडब्ल्यूएस स्कीम के अंतर्गत एक पब्लिक विद्यालय में प्रवेश मिला, मतलब एक प्राइवेट स्कूल में उसको एडमिशन मिल गया। किसके तहत मिला इसको? उसको आरटी एक्ट के तहत उसको मिला, जिसमें 25% सीट में उसका एडमिशन हो गया। कह रहा है प्रवेश मिला जहां पर वो शैक्षिक अपेक्षाएं खासकर गणित की का सामना करते समय असमर्थ है, इस स्थिति में अध्यापक को क्या करना चाहिए? अब वो एक प्राइवेट स्कूल में वो गणित का सामना करने में असमर्थ है, तो क्या करना चाहिए एक अध्यापक को? पारो को कहना चाहिए कि उसे उसे पढ़ने की क्षमता नहीं, क्या ऐसा करना चाहिए? देखिएगा, हर बच्चे के अंदर पढ़ने की क्षमता होती है, इनबिल्ड होती है, हर बच्चे के अंदर एबिलिटी होती है, हर बच्चे जन्म से ही लेकर आते हैं चीज़ों को। तो फर्स्ट ऑप्शन तो इनकरेक्ट है। पारो को परीक्षा देनी चाहिए तो बिल्कुल गलत है बेटा, परीक्षा लेना बिल्कुल ही गलत है। तीसरा कह रहा है पाठ्यक्रम और अध्ययन सामग्री को पारो के लिए प्रासंगिक बनाना चाहिए। रिलेवेंस का मतलब है बेटा उसके अकॉर्डिंग बनाना चाहिए, वो जिस प्रकार से है, जिस प्रकार की क्षमता रखती हैं, उसके अकॉर्डिंग इसका क्या होना चाहिए, पाठ्यक्रम होना चाहिए। ये कह रहा पारो पर घर पर सीखे गए ज्ञान को स्कूल के ज्ञान से पृथक रखना चाहिए, तो बिल्कुल अलग करने की बात करा, बल्कि हमें बाउंडेशन नहीं लगानी है, हमें जोड़ना है। तो इसलिए ऑप्शन हमारा क्या है, कौन सा सही होगा बेटा? हमारा सी सही हो जाएगा।
ये रहा 14 क्वेश्चन, देखिएगा ध्वनि लय शब्द क्या हो जाएगा बेटा, ये किससे हो जाएगा? ये भाषा से हो जाएगा। किससे हो जाएगा? भाषा से जुड़ा होना। तो राइट ऑप्शन क्या बनेगा हमारा? लिंग्विस्टिक बन जाएगा। नेक्स्ट है एक सामाजिक संरचना कक्षा में बेटा जब सोशल कल्चर लिखा हो, कंस्ट्रक्टिव सोशल कल्चर कंस्ट्रक्टिव जब लिखा हो तो फिर आंसर क्या बनेगा हमारा? क्या बनेगा आंसर हमारा? फर्स्ट ऑप्शन बनेगा। कोई डाउट यहाँ पर? आगे बढ़े नेक्स्ट पॉइंट पर। ये रहा बेटा अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। सीसी आ चुका है बेटा, सीसी सिस्टम को याद रखिएगा क्योंकि सीसी सिस्टम का मतलब है कि हम बच्चे का असेसमेंट लगातार करेंगे। ठीक है, कह रहा है कि सतत एवं व्यापक मूल्यांकन में सतत से का मतलब लगातार कि बच्चे का असेसमेंट हमें करना ही है। कैसे? लगातार, यानी शिक्षण के दौरान। तो क्या बनेगा? अध्यापन के दौरान विभिन्न उपकरणों का उपयोग करते हुए छात्रों का छात्रों का साथ साथ मूल्यांकन करना, उनकी सहायता करना। बेटा फर्स्ट ऑप्शन ही सही है, ठीक है, बाकी सब हमारे लिए रॉन्ग है, हटाओ, फर्स्ट ऑप्शन सही है। नेक्स्ट, तो शिक्षार्थियों के किस प्रकार के लक्ष्य निर्धारित करने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए? किस प्रकार के? मास्टरी ओरिएंटेड या फेलियर या फेलियर या सेल्फ, क्या होगा? Master oriented, first option. अठारहवां क्वेश्चन ये कह रहा है इनमें से कौन सा समावेशन का नियम है? समावेशन अगर आपको करना है, ठीक है, सबका साथ सबका विकास करना है, तो फिर इसके लिए क्या करोगे आप? सबकी व्यक्तिगत भिन्नताओं को भी तो ध्यान रखोगे कि बिना व्यक्तिगत भिन्नताओं को ध्यान रखे आप शामिल कर सकते हो नहीं। अगर आप सबका साथ सबकी विकास की बात कर रहे हैं तो फिर आपको सबको साथ लेकर चलने के लिए हर लोगों की आवश्यकताओं को आपको ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है, यानी व्यक्तिगत भिन्नताओं को आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि लोग एक जैसे नहीं हैं, सब लोग अलग जैसे, सब लोग अलग अलग होते हैं और उनकी अलग अलग ही क्षमताएं होती हैं, और जब अलग क्षमताएं हैं तो उनको अलग अलग प्रकार से शिक्षण कराया जाना चाहिए। यानी सी ऑप्शन हमारा क्या होगा? सही होगा। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। एक बच्चा जो आंशिक रूप से देख सकता है, बेटा आंशिक का मतलब होता है कि क्या है, वो अंधा तो है लेकिन वो पूर्णतः ब्लाइंड नहीं है, पार्शियल ब्लाइंड है बेटा। तो आंशिक रूप से देख सकता है तो क्या करें इसके लिए? भाई आगे बिठाएं, ऐसा ना हो कि पीछे बिठा दिया हमने, ठीक है। आजकल तो उपकरण भी चल गए हैं, ऐसी चीजें इसके लिए उपलब्ध कराई जाएं। तो ये कह रहा है कि देख सकता है तो उसे घर पर शिक्षा प्राप्त करने के लिए प्रेरित करना चाहिए। नहीं बेटा, घर कहेंगे तो फिर वो जुड़ कैसे पाएगा बच्चों के साथ? अगर हम कहेंगे बेटा तुम घर ही रहो तो फिर नहीं। ये कह रहा है उसे एक अलग संस्थान, ये तो बिल्कुल गलत है। हम जो कर रहे हैं कि जो बच्चे अंधे हैं, ब्लाइंड हैं, उनको हम एक अलग विद्यालय में भेज रहे हैं, ये हम बच्चों के साथ सही नहीं कर रहे हैं, गलत कर रहे हैं, उनको हम अलग कर रहे हैं। हम सरकार सरकार खुद बांट रही है।
ठीक है, सरकार खुद बांटने का कार्य कर रही है। अगर वो अलग अलग विद्यालय में भेज रही है तो वो शिक्षा नहीं दे रही है, उनको बांट रही है, डिवाइडेशन कर रही है, ठीक है। और शिक्षा का काम जोड़ना होता है ना कि बांटना, इसलिए सिस्टम भी हमारा बेकार है। जितने भी स्पेशल विद्यालय चल रहे हैं, चाहे वो क्यों ना कहें हम नवोदय विद्यालय क्यों ना हो बेटा, प्रतिभाशाली बालकों के लिए आपने नवोदय विद्यालय खोल दिया, ये बेटा गलत है। क्यों गलत है सर? क्योंकि ये जो प्रतिभाशाली बालक ये सामान्य बच्चे के साथ पढ़ते तो सामान्य बच्चे भी इनके या मंद बुद्धि बच्चे भी इनकी सहायता से कुछ और सीख सकते थे, वो हमने नहीं दिया, हमने इनको अलग कर दिया है। तो ये दूसरों के लिए क्या एक स्कैफोल्डिंग बन सकते थे, वो हमने नहीं बनने दिया, ठीक है। अब ये बच्चे कभी भी जुड़ नहीं पाएंगे। सामान्य बच्चा, मंद बुद्धि का बच्चा, ठीक है, गिफ्टेड बच्चा, अगर आप अलग अलग करके पढ़ा रहे हो तो फिर आप कभी उनको जोड़ नहीं सकते हो। तो क्यों ना हम एक ऐसा सिस्टम लेकर आए कि जहां प्रतिभाशाली भी पढ़ेगा, जहां मंद भी पढ़ेगा, जहां एवरेज भी पढ़ेगा, और वो जिस प्रकार की क्षमता रखता है वैसा उसको कराया जाएगा। अरे प्रतिभाशाली है तो उसको प्रतिभाशाली के अकॉर्डिंग चीजें आप दो, क्लास में कराओ, लेकिन अलग करने की क्या जरूरत है उसको? उसको एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है ना, तो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीजें उसको दो, उसकी क्षमताओं का विकास करो, लेकिन पढ़ाओ एक साथ, तभी ठीक है एक दूसरे के अंदर हम कहेंगे एक सकारात्मक भावना का विकास होगा, ठीक है, लोग एक ही मुख्य धारा से जुड़ पाएंगे। इसी को कहते हैं बेटा समावेशी सिस्टम, इंक्लूवेशन एजुकेशन, एक ऐसी शिक्षा जहां सब पढ़े, ठीक है, किसी के साथ कोई भेदभाव ना हो। तो क्या बनेगा हमारा ऑप्शन? समावेशी प्रावधानों का पालन करते हुए नियमित विद्यालय में जाना चाहिए, इसी ऑप्शन करेक्ट होगा। और ये है बेटा आज का लास्ट क्वेश्चन। ये कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी शिक्षा प्रणाली कक्षा में सृजनात्मक के लिए सहायक है? कल्पनाशीलता को स्वीकार करना, विचार मंथन स्वीकार करना, बेटा डाइवर्जेंट कन्वर्जेंट नहीं होता है, कन्वर्जेंट नहीं होता है, ठीक है, यानी कि असहमति के प्रति सहनशीलता। बोलो क्या बनेगा आंसर? कि सर पहला सही है, दूसरा सही है, तीसरा गलत है, क्या चौथा भी गलत है? बोलो जल्दी से जितने विद्यार्थी जुड़े हैं, क्या बनेगा? नहीं सर, बच्चा अगर सेंसिटिव नहीं होगा, सहनशीलता नहीं होगी तो फिर काम कैसे चलेगा? इसलिए ये भी सही, ये भी सही है, यानी कि वन, टू और फोर ये सही है। क्या बनेगा ऑप्शन हमारा? डी ऑप्शन बनेगा, ए नहीं बनेगा बेटा, डी बनेगा। ये भी हमारे लिए सही है।
कि भाई जो असहनशीलता है उसके प्रति संवेदनशील होना जरूरी है कि नहीं है, ठीक है, तो ये भी सही है। चलिए तो आज की क्लास को हम स्टॉप करते हैं और कल फिर मिलेंगे बेटा इसी समय पाँच से छः के बीच कल की क्लास रहेगी। अच्छा अभी बेटा इसके बाद क्लास होती है। पहले तो उन विद्यार्थियों को मैं बता दूं कि जो पहली बार आए बेटा, रेग-, रेगुलर क्लास होती है और सभी सब्जेक्ट की होती है। आप इस चैनल को ज्वाइन करिएगा, संस्थान को, ठीक है। रेगुलर क्लास में बिल्कुल सिस्टमेटिक तरीके से आपको मिलती हैं और इसके बाद करंट की क्लास है, ठीक है। तो जो विद्यार्थी तैयारी कर रहे हैं, जिनके एग्जाम में करंट है, बिल्कुल जुड़ें, ठीक है। और बहुत से विद्यार्थी जो हैं वो केवीएस में की प्रिपरेशन कर रहे हैं, सुपर टेट की भी आपको देना है बेटा, ठीक है। तो करंट से आप भाग नहीं सकते हैं, सामना तो करना ही पड़ेगा। तो समस्या का समाधान का सबसे अच्छा उपाय होता है कि हम उसका सामना करें, ठीक है। तो अगर आपका कोई सब्जेक्ट वीक है तो उसको पढ़िएगा, उपाय ना ढूंढिएगा कि मैं अगर ये ना पढ़ूँ तो काम चल जाए, क्योंकि पढ़ना तो पड़ेगा ही बेटा, क्योंकि हम किसी चीज़ को इग्नोर नहीं कर सकते। तो फिर मिलेंगे दोबारा इसी the Civil India के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। शेयर करना ना भूलिएगा।